नमस्कार भाइयों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और दुआ करता हूं कि घर परिवार भी अच्छा ही हो। भाइयों, आज का टॉपिक है जो वो है सवाल जवाब मेडिसिन के नुस्खों पर। तो भाइयों, एक भाई का कमेंट था जो वो कमेंट था कि कितनी एमजी की गोली है जे motival और इस गोली के साथ कबूतर को गर्म करना चाहिए या नहीं। तो भाइयों, मैं आज आपको ये बताता हूँ कि ये जो motival की टैबलेट होती है ये किसके लिए होती है और ये कितने कितने एमजी की होती है। भाइयों, motival की जो टैबलेट है भाइयों, ये डिप्रेशन की टैबलेट है, इसमें नशा होता है भाइयों। तो हम कबूतर को ये लगाते हैं कबूतर को गर्म करने के लिए और इस ये गर्म बहुत ज़्यादा होती है टैबलेट भाइयों। तो भाइयों, ये ये जो टैबलेट है ये ज़ीरो पॉइंट फाइव एम जी की होती है और साथ में दस एम जी की भी होती है। तो भाइयों, आपने करना क्या है, इसका चौथाई हिस्सा ही जो है आपको कबूतर को शाम को देना है। इससे कबूतर गर्म होगा और अगर जो थोड़ा बहुत अगर उसमें नशा कबूतर को होगा भी तो आठ दस घंटे में उसका नशा उतर जाएगा, मगर कबूतर अंदर से गर्म रहेगा। तो भाइयों, हम इसलिए motival की टैबलेट या एक्जिनल जो टैबलेट है, ये हमारी इंडियन की टैबलेट है जो इस motival का सब्स्टिट्यूट है। तो जो हमारे इंडिया में टैबलेट मिलती है वो है एक्जिनिल। तो भाइयों, ये जो टैबलेट है जीरो, ये आती है ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो इसके साथ आती है थर्टी एम जी की। ये फाइव एम जी की है, एक आती है थर्टी एम जी की। आपने जो भी टैबलेट आप ज़ीरो पॉइंट फाइव एम जी की टैबलेट लें, उससे भी चौथा हिस्सा ही कबूतर को दें। तो इसी तरीके। और जो भाई ने सवाल पूछा है कि कबूतर को इसके साथ गर्म करना होता है कि नहीं, तो भाइयों आपने कबूतर को गर्म लाजमी करना है, क्योंकि ये जो मेडिसिन है इसका जैसे ही जैसे असर कम होता है तो ये वैसे ही इसका असर जो इसके अंदर गर्माइश का असर होता है वो कम हो जाता है। तो इसके साथ अगर आपने जो देसी अपना गर्म पानी बनाकर लगाया होगा तो ये कम से कम जो देसी गर्म पानी है ये अपना जो असर है ये अपना असर कम से कम छः सात घंटे के बाद कबूतर के जिस्म में पैदा करना स्टार्ट कर देगा। तो इसका असर <coughs> पूरे दिन तक कबूतर में रहेगा। तो भाइयों, ये तो हो गया कबूतर को गर्म करने का और motival और एक्जिनेट गोली के बारे में कितनी एमजी होती है। तो भाइयों देखो, मैं आपसे यही कहता हूँ कि आप अपने सवाल करें, मुझे कमेंट करें, वही मैं जवाब आपको। देखो, इतना बड़ा जो है भाइयों सवाल का जवाब आसानी से छोटे से कमेंट में तो दिया नहीं जाता, तो ना तो आपको समझ आएगा। इसलिए मैं आपको इसलिए ये सवाल जवाब का मैंने एक सवाल जवाब पर वीडियो बना रहा हूँ, इसकी एक सीरीज़ बनेगी। आप आप सवाल करें, मेरा जवाब देना मेरा काम रहा और मैं आपको पूरे विस्तार से इस सवालों का जवाब दूंगा। जो भी आपके सवाल हैं वो आप कमेंट में कर सकते हैं, उनके जवाब मैं इसी तरह देते रहूँगा और पूरे विस्तार से पूरी अच्छी तरह से आपको समझाऊंगा कि किस तरह से कौन सा नुस्खा कैसे लगाना है या किसी के बारे में, वो मैं आपको बताता रहूँगा। तो आप भाइयों कमेंट ज़रूर करें। तो जब ये भाइयों आप कमेंट करें तो थोड़ा अच्छा लिखें, थोड़ा पूरा लिखें, जो मुझे समझ भी आ जाए। कुछ भाई शार्ट में बोल देते हैं तो मुझे समझने में थोड़ा मुश्किल हो जाता है, फिर मैं अपने आइडिया से ही बोल देता हूँ भाइयों। तो आप कमेंट में थोड़ा ध्यान खुलकर लिखें। एक भाई का सवाल है, कबूतर अगर नीचे से सूज जाए तो क्या करें? भाइयों अगर आपका कबूतर कभी उड़ानों में नीचे से सूज जाता है, उसका मतलब है उसके जिस्म में पानी भर जाता है, उसे पानी के छाले बन जाते हैं, जो उसकी सीने की हड्डी ही होती है। आप उसे साइडों में देखें, उसे पानी के छाले जैसे बने होते हैं, जहाँ उसे दबाएं आपको ऐसे लगा जैसे इसमें पानी भर गया है। तो उसके लिए भाइयों आपने करना क्या है कि जो मैंने मेरी गर्म पानी वाली वीडियो है जो मैंने बनाई हुई है, आप गर्म पानी बनाएं। गर्म पानी बनाकर कबूतर को आपने क्या करना है, कोई पाँच एम एल पानी, गर्म पानी, जो <clears throat> जैसे आप अदरक, सौंठ, काली इलायची, दालचीनी, ये इसका पानी बनाते हैं, वैसे पानी बनाकर कबूतर को आपने पाँच एम एल पानी वो देना है, तो पाँच एम एल सादा पानी देना है। तो आपने कबूतर को ढक देना है। तो पानी पिलाकर आप ऐसे ढक दें उसको, जहाँ हवा वगैरह ना लगे, उसे दो तीन घंटे तक ऐसे करें, क्योंकि ये गर्म पानी उसके जिस्म में हीट पैदा करेगा। अगर आपने कवर किया होगा, उसको ढका होगा अच्छी तरह से, तो बहुत जल्दी इसका असर हो जाएगा। तो उसके बाद क्या होगा कि कबूतर के जिस्म का ये पानी सोख देगा और आपका कबूतर जो पहले अच्छी उड़ानों में था वो अच्छी उड़ानों में आ जाएगा। तो भाई इसी तरह आपने अपने कबूतर को देना है। अगर एक बार नहीं होता है तो आप एक बार दोबारा ये ट्राई कर सकते हो। दो बार मात्र पानी देने से आपके कबूतर के जिस्म का पानी सारा सारा सूख जाएगा, उसका छाला वगैरह जो ख़त्म हो जाएगा और कबूतर आपका अच्छी परवाज़ों में दोबारा आ जाएगा। तो एक भाई का कमेंट और है, हाँ, आटे वाली गोली से कबूतर उड़ता तो बहुत है मगर घर वापस नहीं आता। तो भाइयों ये देखो भाइयों, आटे वाली जो गोली है इसको लगाने का आपको तरीका पता नहीं है। आपने मेरी वीडियो देखे खाली देखा है तो लगा दी है, तो उड़ान तो आपने बोलते हैं बहुत है, वो घर वापस क्यों नहीं आता, उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। उसकी वजह ये है भाइयों कि अगर आपका कबूतर मात्र चार घंटे उड़ रहा है, ठीक है, आपने उसे आटे की गोली वो वाली लगा दी है जो कबूतर को, जो कबूतर को साढ़े तीन या चार घंटे से पहले खुलती है। तो भाइयों इससे ये होगा कि आपको गोली बनाने का भी एक्सपीरियंस नहीं होगा, आप ऐसी गोली थोड़ी हार्ड कर देते हो जो लेट खुलती है, तो वो कबूतर क्या करेगा भाइयों, उस कबूतर का अगर वो चार घंटे उड़ता है, जब ये गोली उड़ेगी तो उससे दस घंटे की परवाज़ होगी उस कबूतर की। छः घंटे आपने कम से कम छः घंटे, ये मैं कम से कम बोल रहा हूँ, वो आठ घंटे और दस घंटे की उड़ान तक ले सकता है, क्योंकि इस टैबलेट का असर जो छः से आठ दस घंटे तक होता है। तो वो इतना ज़्यादा खींच जाता है, इतना ज़्यादा खींच जाता है, वो वापस कहाँ आएगा, वो थक जाता है। इसलिए मैं आपको भाइयों ये कहता हूँ कि आप कबूतरों को जब भी कोई नुस्खा वगैरह लगाएं तो आप ऐसा करें, सबसे पहले आप अपने कबूतरों की अच्छी तरह से फिरते ले लें, उसे इतना उड़ाएं, इतना उड़ाएं, कहने की बात नहीं, उसके जिस्म का पानी पूरा खुल जाए और स्टैमिना उसका इतना ज़्यादा बढ़ जाए, कहने की बात नहीं, चाहे आप जितना मर्जी खींचें, वो कबूतर क्या करे, वो कबूतर घर वापस की सलाहियत रखे। और साथ में भाइयों आपने एक और ध्यान में ये रखना है कि यही चार घंटे वाले कबूतर को डायरेक्ट दस घंटे या आठ घंटे की परवाज़ लेंगे, वो भागेगा भागेगा। इसलिए उसे आप क्या करें, पहले डायरेक्ट ये वाला बंद गोली वाला नुस्खा ना दें, आटे वाली गोली का नुस्खा से डायरेक्ट ना दें। उसे पहले आप क्या करें, हल्का जो ये जो हल्का मैंने बोला है पानी में देना है, वो वाला नुस्खा दें, क्योंकि अगर आपके कबूतर की परवाज़ आठ चार घंटे की है तो ये आप चार घंटे पहले दस में उड़ाने से पहले उसे दे देंगे तो कबूतर आप जो इसकी <clears throat> चार घंटे की उड़ान उसमें कवर हो जाएगी और ज़्यादा से ज़्यादा वो दो या तीन घंटे और खींच जाएगा। वो सात छः सात आठ घंटे की परवाज़ तक कबूतर लाजमी वापस आएगा। एक ही दिन आप उसे दस घंटे खींचोगे तो बेचारा कैसे वापस आएगा भाइयों। छोटी सी जान है, ऊपर गर्मी धूप वगैरह होती है, आखिर उसने उड़ना है, थक जाता है, आगे पीछे गिर जाता है बेचारा। तो यही चक्कर होता है। पहले आप कबूतरों को धीरे धीरे ट्राई करें, एकदम ना आप देखना, आप पहले एक एम एल पानी से स्टार्ट करें, उस कबूतरों में एक जो फ़र्क आप फिरत लेंगे उसे आप एक एम एल पानी से लें, फिर उसके बाद भाई आप उसे दो एम एल की ट्राई करें, फिर उसे तीन एम एल की ट्राई करें। इससे कबूतर आपका खुद ब खुद आठ घंटे की रोलिंग पे आ जाएगा, परवाज़ पे आ जाएगा। उसके बाद आप इसे, क्योंकि उसके अंदर खुद दम बन जाएगा आठ दस घंटे उड़ने का, फिर आप उसे बंद गोली लगा सकते हैं। इससे कबूतर खुल गया होता है, फिर आप जितना मर्जी खींचे तो वो खिंच जाता है। शाम रात रात को भी कबूतर घर बैठते हैं। तो भाई ये तरीके होते हैं। डायरेक्ट आप ऐसा करते हैं, चार घंटे वाले कबूतर को डायरेक्ट दस बारह घंटे खींचोगे तो वो घर कहाँ आएगा भाई, वो भागेगा भागेगा।
तो भाइयों, एक भाई का और सवाल है, आटे वाली गोली का हिसाब बताओ, कितने दे कितने दे वाले कबूतर को। हाँ भाइयों, ये भाई भाइयों का सवाल है, भाई भी सवाल थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा करते हैं। मुझे पहले बोला कि समझने में और बोलने में मुश्किल हो जाता है। भाई ने बोला है कि हमें वो बताएं कि कितनी देर कबूतर को उड़ने वाले को हम कौन से तरीके से कितने मिकदार में टैबलेट दें। तो भाइयों, मैंने अभी जो आपको बताया ये वही सवाल है कि आप ऐसा करें, सबसे पहले एक एम एल पानी से कबूतर को फिरतों में लगाएं, फिर उसके बाद आप ऐसा करें, दो तीन दिन के बाद आप उसे दो एम एल पानी लगाएं, फिर दो चार दिन के बाद उसे आप तीन एम एल पानी लगाएं। जैसे ऐसे कबूतर आपका खींचता जाएगा, अपनी उड़ान खोलता जाएगा, उसके कुंदे वगैरह मजबूत हो जाएंगे, उसका स्टैमिना वगैरह मजबूत हो जाएगा। ऐसे आप उसे पानी लगाते जाएं, फिर उसके बाद आप चाहे बंद गोली भी दे सकते हैं। तो ऐसा करें। तो वही चक्कर है कि अगर आपका आपने बोला है कि कितनी देर घंटे वाले को, भाई आप खुद समझदार हैं, अगर आपका कबूतर दो घंटे की परवाज़ देता है उसे आप एक एम एल पानी लगा दें। अगर आपका कबूतर चार घंटे की परवाज़ देता है आप उसे दो एम एल पानी भी स्टार्टिंग में लगा सकते हैं। अगर आपका कबूतर छः घंटे की परवाज़ देता है उसे आप तीन एम एल पानी स्टार्टिंग में लगाएं, बंद गोली ना लगाएं भाइयों। ये बंद गोली होती है, ये गर्मी की गोली है भाइयों, ये सर्दी में तो उससे कबूतर रह जाता है, इससे बहुत ज़्यादा कबूतर उड़ता है। तो इसलिए आप ये काम करें, ऐसे धीरे धीरे उसकी दो तीन फिरतें इस मेडिसिन से लेकर फिर उसे थोड़ा सा खुलने दें, उसका स्टैमिना थोड़ा सा बढ़ने दें, फिर ये गोली लगाएं, आपका कबूतर कभी नहीं भागेगा भाइयों, ये गारंटी है। चलो भाइयों, जो मैंने नुस्खे बताए हैं ये सारे के सारे हंड्रेड परसेंट सही नुस्खे हैं, मगर इनको लगाने के लिए थोड़ा सा थोड़ा सा दिमाग अपना यूज़ करें, क्योंकि वीडियो में तो मैं इतना ज़्यादा बता नहीं सकता इसको कैसे लगाना है कैसे नहीं, क्योंकि अगर इतनी बड़ी ऐसे बताना स्टार्ट हो गया तो वीडियो मेरी काफ़ी लंबी हो जाएंगी, फिर आप लोग देखेंगे नहीं। अब देखो इतनी वीडियो में मैंने इतनी तरह से बताया हुआ है, फिर भी भाई मुझे बार बार कमेंट करके बोलते हैं ये गोली कैसे लगानी है, कितने पानी में देनी है, ये बार बार कमेंट करते हैं, क्योंकि आप पूरी वीडियो देखते नहीं। पूरी वीडियो आप क्या करते हैं, खाली ये चीज़ वीडियो जैसे आन की फिर उसमें उसको स्किप करते हैं, फिर देखते हैं ये नुस्खा कैसे बना रहे हैं, कैसे देने की बात करें, बस मोटी मोटी चीज़ दो चार चीज़ें पकड़ी, उसी तरीके से काम कर लिए। पहले पूरी वीडियो देखो, उसमें बताया गया है कैसे तैयार करना है कैसे नहीं। और एक बात भाइयों मेरी आप ज़रूर याद रखें, खाली नुस्खों से कबूतर, गोलियों से कबूतर कभी नहीं उड़ते। कबूतर जब भी उड़ेंगे अपनी ताकत पे उड़ेंगे, उनकी खुराकें अच्छी रखो, उनकी प्रैक्टिस अच्छी रखो, फिर नुस्खे लगाओ भाइयों, आपको नुस्खे ये हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देंगे। और साथ में गेमों का ज़रूर ध्यान रखो।
कबूतरों को नुस्खे लगाएं, साथ साथ में गेम ज़रूर लगाएं। जैसे मैंने आपको बोला सब्ज़ हरीड़ वाला पानी, ये वाला भी दें, क्योंकि आप अंदर से कबूतर मैदे में आगे गर्मी पड़ी होती है कबूतर के ऊपर से हम शाम को उसको गर्म भी करते हैं, ऊपर से गोलियां वगैरह देते हैं। कबूतर जब होता है तो उड़ते उड़ते उसके जिगर में डबल त्रबल गर्मी हो जाती है, उसे वो प्यास के मारे आगे पीछे चला जाता है। तो ये हम इसलिए ये सब्ज़ हरीड़ वाला, जहाँ <clears throat> अभी तो सर्दी है, आप सब्ज़ हरीड़ का पानी लगा सकते हैं। जब बहुत ज़्यादा चालीस पैंतालीस पचास डिग्री का टेम्परेचर होता है तब लगता है आलू बुखारा भाइयों। इसलिए मैंने बार बार अपनी वीडियो में बताया है कि गेमों के बिना नुस्खे कभी कामयाब नहीं होते। ये एक गेम नुस्खों का हिस्सा है। जैसे गेम और नुस्खा ये दोनों को दोनों एक दूसरे के पहलू हैं, इनके बिना कबूतरबाजी की नहीं जाती और ना नुस्खे कामयाब होते हैं। तो भाइयों आप ऐसे ही ए, ऐसे ही नुस्खे लगाएं, ऐसे ही गेमें सीखें और जो जो भाई को जो जो चीज़ चाहिए वो मुझे कमेंट में बताएं, मैं नेक्स्ट वीडियो द्वारा आपके सामने लेके आऊँगा। इस वीडियो में इतना ही बस, नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मिलेंगे, तब के लिए गुड बाय।